कि नमस्कार दोस्तों आज मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूं और यह डेली लाइफ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेज है इस्पिटिंग हो या राइटिंग हो ये इच किया जाता है जैसे हम लोग देखते हैं कोई भी संटेंस हो जहां पर भी साइब का कि लोग प्यार के बदले मैं तुम्हें फूंट के बदले तुम्हें चीनी की जगा गुर खाना चाहिए ये जगा के बदले के बदले हो उसके दिए दो फ्रेज है इसको हम लोग इच करके सेंटेंस को बनहा से बना सकते हैं तो चलिए देखते हैं क्या होता है पहले हम लोग इच करेंगे आप्टर देट इन लिव आफ जैसे लोग बोलते हैं कि लोग प्यार के बदले तो यहां पर देख रहें कि प्यार के बदले के बदले में दर्द देते हैं तो according to rule पहले हम लोग subject रखते हैं तो people फिर उसके बाद word give फिर उसके बाद जो भी sentence आता है उसको हम लोग रखते हैं फिर के बदले के लिए in exchange for यहां पर put कर देंगे उसके बाद जो sentence आएगा जो word आएगा उसको हम लोग लिख देते हैं फिर दुसरा sentence देखते हैं मैं तुम्हें खून के बदले अजादी दूँगा यहां पर भी हम लोग देख रहे हैं के बदले तो यहां पर हम लोग के बदले के लिए in lieu of का पर परियोग कर सकते हैं I will give you freedom in lieu of blood ठीक है फिर तिसरा sentence देखते हैं हम लोग तुम्हें चीनी की जगा गुड़ खाना चाहिए की जगा की जगा के बदले similar word है और इसके लिए भी हम लोग in exchange for या in lieu of का परियोग कर सकते हैं तो sentence देखते हैं you should हमें चाहिए take क्या भै जगरिंग मेंस होता है यहां पर गुड़ ठीक है हमें चाहिए गुड़ किसके बदले सुगर के बदले तो यह sentence और ऐसे जितने भी sentences आएंगे तो इस structure और इस rule फोलो करके आप लोग बना सकते हो यूट्यूब पर इंग्रेश भी सिंग साहब आप सब्सक्राइब कीजिए thank you for watching thank you